सबका ए टू जेड। और बोलो, इसलिए बोल देता हूं इसको, इनको ब्लॉक कर दिया जाए, कोई भी रियायत ना बरती जाए। मैम जितने भी नाम मैंने आज की क्लास में लिए ना, एक इसमें आयुष नाम और जुड़ रहा है, बच्चे आयुष भी बोल रहे हैं, इनको किसी पे कोई रियायत ना बरती जाए, इनको तुरंत ब्लॉक कर दिया जाए, ठीक है, तुरंत एकदम। एक नाम अर्पित भी आ रहा है, ठीक है, और अर्पित आर्यन, आप इनकी चैट हिस्ट्री के आधार पर कर लीजिएगा, बिल्कुल ये क्लास चलने नहीं दे रहे आज ये लोग, ठीक है। नोट करो जल्दी से फटाक से। ये क्लास अच्छी खासी चल रही थी लास्ट क्लास तक, ये अचानक से इतने सारे बेहुदे लोग, चूहे लोग कहां से आ गए? ये चूहे लोग ही बोले इनको। हम्म, बड़ी बढ़िया क्लास चल रही थी यार, लास्ट क्लास तक तो बहुत बढ़िया चला था, ये अचानक से कहां से आ गए? हम्म, अच्छा इनके बोर्ड में मार्क्स आए होंगे ना, ठीक है, तो उनको लग रहा होगा कि अरे मार्क्स तो आ गए मेरे पिचासी परसेंट, सतासी परसेंट, ठीक है, तो उनको लग रहा होगा कि सिलेक्शन निकाल लेंगे, चलो चलो चलते हैं, और यहाँ के फिर अपनी औकात दिखानी शुरू कर दी, चार दिन रुकेंगे फिर निकल जाएंगे, ठीक है। पॉइंट वन, समझ रहे हैं, हजार में मुश्किल से कोई एक लड़का, ठीक है। Reason is that it is accessible to all, हर कोई खरीद सकता है, स्पैमर्स भी, ना पढ़ने वाले भी, ठीक है, दो घंटे पढ़ने वाले भी, चार घंटे पढ़ने वाले भी। इसमें जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो पैनिक ना हो, वो ये ना सोचे कि इतना टफ कंपटीशन है, क्योंकि नाइन्टी परसेंट जनता तो यहाँ पर एक तरह से फर्जी है, ये बात सच है, बिल्कुल फर्जी है। पैसे सस्ते मिल रहे, मतलब सस्ते, अ, रुपए में, अ, यहाँ पर कोर्स मिल गया है, वो इसलिए आ गए, वो फर्जी है बिल्कुल, वो ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक पाएंगे, ठीक है। लेकिन PW की सोच भी ये नहीं है कि फर्जी बच्चों को पढ़ाया जाए। जैसे कि मैं, मैं शुरू स्टार्टिंग में यहाँ आने से पहले मैं सारे इंटरव्यू देखता था, मैंने देखे, तो ये अच्छी बात है। PW की सोच भी यहाँ पे सिस्टम की सोच पहले से ही यही है कि पढ़ने वाला बच्चा सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है, पढ़ने वाला बच्चा सेलेक्ट होना चाहिए चाहे कैसे भी हो, इसके लिए अपन को कुछ भी करना पड़े, ठीक, जो कि एक अच्छी बात है। तो मैं ये बात बोलूंगा, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं मस्त होकर बिंदास पढ़ते रहे, जो पढ़ने में थोड़ा सा भी लूज एंड they रहा है ना, थोड़ा सा भी लूज एंड they रहा है, थोड़ा सा भी, वो पढ़ना तो चाहता है लेकिन लूज एंड they रहा है। लूज एंड का मतलब रिलैक्स होकर क्लास अटेंड कर रहा है, टेबल चेयर में बैठ के नहीं कर रहा है, लेट के पढ़ रहा है, ऐसे पढ़ रहा है, बैठ के पढ़ रहा है, टेबल चेयर की बजाय वो नोट्स भी ठीक से नहीं बना रहा है, बस ऐसे बैठ के देख रहा है, ठीक है, उसके बैकलॉग्स बढ़ते जा रहे हैं, उसके सेलेक्ट ना होने के चांसेस एक हजार परसेंट है, वन थाउजेंड परसेंट गारंटी है कि वो आईआईटी में सेलेक्ट नहीं होगा। ऐसा बच्चा जो रिपीटेडली लूज एंड देगा, तो समझ जा बात।
तेरा टेंथ का बोर्ड का रिजल्ट आया, मैं अननेसेसरी इस प्रेशर में नहीं डालना चाहता, लेकिन ये सच्चाई है, सच्चाई है। समझ में आ रही बात? ये मत समझना कि आजकल एक ट्रेंड और चल रहा है, सब बच्चे क्या सोचते हैं, उनका जेईई मेंस एडवांस के लिए क्लियर हो गया तो उनका सिलेक्शन हो गया। भाई सिलेक्शन तो दस हजार लोगों का होता है, जेईई एडवांस एक लाख लोगों को तो एग्जामिनेशन में बैठने का मौका देती है। समझ में आ रही है बात? एक लाख लोगों को एग्जामिनेशन में बैठने का मौका देती है जेईई एडवांस। अब जब जेईई एडवांस का रिजल्ट आएगा तब तू देखना भैया कितने कोचिंग इंस्टीट्यूट से कितने रिजल्ट आए, तब पता चलता है रियलिटी ये है। रही बात एनआईटीज की, तो एनआईटी अब तो समझना बीस हजार के अंदर तो एनआईटी मिलता है, बीस हजार के बाद एनआईटी मिलता ही नहीं है। ठीक है, ये कहानी है। तो एक परसेंट बच्चों का सिलेक्शन होता है। अगर तू रेशियो देखेगा दस लाख में दस हजार सीट है आईआईटी में ऑन एवरेज, तो इसका मतलब एक परसेंट सिलेक्शन रेशियो है जो आईआईटी चाहती है, सौ में से एक बच्चा। ऑनलाइन में जब वो इनसिंसियरिटी के साथ पढ़ता है तो उसका सिलेक्शन सौ गुना कम हो जाता है रेशियो। ठीक, तेरे ऊपर डिपेंड करेगा। देख मैं यहां पे डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, मैं सच्चाई से अवगत करा रहा हूं, सच्चाई से अवगत करा रहा हूं, सच्चाई से, बिल्कुल सच्चाई यही है। ठीक है, सच्चाई यही है, समझ जा। जरा सा भी तू लूज एंड देगा, जरा सा भी तू लूज एंड देगा, तेरे सेलेक्ट ना होने के सौ गुना टाइम्स चांसेस बढ़ जाएंगे कि सेलेक्ट ना हो। इसलिए मैं कह रहा हूं चीजें लाइटली मत लो बिल्कुल भी। मैं यहां पर एक भी आर्टिकल लाइटली नहीं लेता हूं, तू भी एक भी आर्टिकल लाइटली मत ले यहां पर। क्लियर है? ये जितने चैटिंग के दौरान टाइप करने वाले बच्चे हैं ना अननेसेसरी, इनमें से किसी का सिलेक्शन नहीं होगा, किसी का नहीं होगा, किसी का नहीं होगा। सर आप ऐसे क्यों बोल रहे हो? क्योंकि जब मैं यहां पढ़ा रहा था तब इनका ध्यान उस बातों में नहीं था, इनका ध्यान टाइपिंग करने में था। टिंग टप टिंग टप टिंग टप टिंग टप। कैसे हो जाए ये बच्चे, उन बच्चों को कैसे बीट करेंगे जो बच्चे सिंसियर लेवल से Teacher की बात सुन रहे हैं और लिख भी रहे हैं, नोट्स भी लिख रहे हैं, कैसे करेंगे उनको? इनका सारा ध्यान तो टाइपिंग, उसमें टाइपिंग में। समझ में आ रही बात? इसलिए सुधर जाओ। जब मैं यहां पढ़ाऊं तो चुपचाप बैठ के पढ़ो। अननेसेसरी डाउट वाला टाइपिंग करेगा तो ये अच्छी बात है, तुझे डाउट आया तूने बोल दिया यहां पर डाउट आ गया, लेकिन इधर उधर की बात करना, फालतू फालतू बात करना, जैसा अभी भी चल रहा था थोड़ी देर पहले, ठीक है, प्लीज तुम भी बोलो मुझे यहां पर, यहां पर बोलो, जो बंदा यहां पर वो कर रहा है, गड़बड़ी कर रहा है, यहां पर जो बंदा यहां पर उल्टी पुल्टी बात कर रहा है, तुरंत नाम बोलो, करते हैं ना उसको ब्लॉक उसको। Aman is spamming, class cancel है यार आज की, ठीक है, ऐसी स्थिति में मैं तो नहीं पढ़ा पाऊंगा भाई, पता नहीं कहां से आ गए।
एक अमन नाम का लड़का और आया है, ठीक है, अमन नाम का लड़का भी आया है, इसको भी आप ब्लॉक कीजिएगा। एक फरहान नाम का लड़का भी आया है, इसको भी ब्लॉक कीजिएगा। एक सार्थक नाम का लड़का आया है, इसको भी ब्लॉक कीजिएगा। मैं यहाँ पे रिपीटेडली देख रहा हूं, ठीक है, इनको प्लीज आप ब्लॉक करवाइएगा। ये आज की क्लास बिल्कुल चलने नहीं दे रहा है, मुझे नहीं लग रहा कि मेरी क्लास में, सबकी क्लास में, लेकिन मेरी क्लास में थे। एक गोकुल नाम का लड़का है, इसको भी ब्लॉक मारिएगा। इन सबकी लिस्ट बना के प्लीज ऊपर भेज दीजिए और सबको ब्लॉक हटा दो, मेरे बैच से सबको हटा दो इनको। जब Arjuna 2.0 लॉन्च होगा इनको वहां पे भेज देना, वहां पे जाके इनको जो करना है वो करें। मेरे बैच में इस तरह के बच्चे नहीं चाहिए। निखिल नाम का भी लड़का शायद एक दिन के लिए मिला है, गोकुल नाम का भी है, रजत है, रजत भी spamming कर रहा है, दक्ष भी spamming कर रहा है। ये प्लीज आप नोट करके आप भेज दीजिएगा। गोकुल, दक्ष, सबका नाम भेज दिया मैंने, सबका ए टू जेड। और बोलो।